जैन बचो हम कर रहे हैं कक्षा दस्वी का जो पहला दिया दिया है वास्तविक संख्या तो इसके कई टॉपिक्स हो जो है हमने बेसिक के कई पार्ट्स में क्या किया है समझा है सीखा है अगर आपने उन बेसिक के पार्ट्स को देखा नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन ब चीजे बिल्कुल क्या है बच्चो सरल और आसान है ठीक है तो यहां पर अंक गणित की अधार वुथ प्रमिया अब आपको प्रमिया का मतलब मैंने बेसी के पार्ट सेकेंड वैसन जा दिया था कि प्रमिया क्या होता है ठीक है और यहां पर अंक गणित की अधार वुथ प्र प्रमिया का कथन क्या है तो देखो प्रमिया कथन क्या होते हैं प्रमिया या प्रमिया क्या होते हैं इसको थोटा से समझ लो मैंने पहले बता रहे हैं फिर एक पर बता दे रहा हूं प्रमिया का मतलब होता है वे कथन जो सदेव क्या होते हैं सत्य होते हैं क्लियर बात तो यह पर द्यान दो यहां पर द्यान दो अंक गर Dominican की अधारवुत क्रमध्य का कथन क्या वोलाँ कि प्रतेक भाजρε संक्या को अंभाजय सिंक्या के इक गुनन फल के रोप में व्यक्त किया जा सकता है तथा यहाँ गुनन खंडन अभाजे गुनन खंडो के आने वाले करम के बिना क्या है अभ यहाँ पर द्यान दो बच्चों तेहाँ पर दो प्रकार की संख्याओं के नाम यहाँ पर आये हैं ठीके एक तो भाजे संख्या है और दूसरी है अभाजे अब सबसे पहले इस प्रम भाज्य संख्या तो अभाज्य संख्या क्या होती है किसे कहते हैं अभाज्य संख्या ठीक है और फिर यहां पर हम देखेंगे भाज्य संख्या कि भाज्य संख्या क्या होती है ठीक है अब यहां पर ध्यान दो बच्छों थोड़ा साम तो अभाज्य संख्या को हम क्या कहते है हैं अब क्या होती है आप अब अचाई संक्या जिसके केवल और केवल दो जुनन खंड होते हैं क्या होते हैं ङकई इसको थोटा सा समझता है जैसे हम बात करो दो की, तो दो के दो गुननखंड कौन कौन से हो जाएंगे, एक और दो, अब ये गुननखंड क्या होते हैं, गुननखंड का मतलब यह हो गया कि दो में किन किन संख्याओं का पूड़ा पूड़ा भाग जा सकता, वही क्या कहलाएगा, गुननखंड कहलाए किसी अन्य संख्या का भाग नहीं जा रहा है तो उसके भी कितने गुनन खंड हुए दो गुनन खंड हुए अगर बात करें पांच की तो पांच में भी ध्यान दो तो एक और पांच के अलावा किसी तीसरी संख्या में क्या नहीं जा रहा है भाग नहीं जा रहा है ठीक है साथ की बात करें और साथ की बात में 11 की बात करें तो इन संख्याओं के भी जो गुनन खंड होंगे वो कितने आएंगे बोलो दो दो ही आएंगे समझ मैं बात तो अभाजय संख्या को परिभासित करने का पहला तरीका तो यह है कि केवल कितने गुनन खंड होंगे बच्चो दो गुनन खंड होंगे इसका दूसरा तरीका क्या है परिभासित करने का हम ये भी कह सकते हैं कि ऐसी संख्या जिनका स्वयम त यह दो है तो दो मेजार है तथा एक स्वयम तथा एक क्या तरिक्त किसी अन्य प्रकार की संख्या से विभाजित नहीं होते हैं ऐसी संख्याओं को हम क्या कहते हैं अब भाज्य संख्या क्या होती है भाज्य संख्या को कि भाज्य संख्या क्या होती है भाजे चंक्या भी बच्चों बिल्कुल सरल आसान है इनको थोड़ा सा आपको ध्यान से समझना है सीखना है और जो भी चीज़े हैं पर बता ही समझा जा रही है उनको अपनी कार्य पुस्टिका में नोट करना ठीक है और हमारे चैनल पर नए पदा रहे हैं और इसी प्रकार भाजिया पुतते हैं तो से अधिक गुननखंड यहां सबत्कित चैनल क्वां भाजिया यहां पर आपर करें टीक है तो चार की देखो कौन कौन से गुनन खंड competitors कड़ाओंगे एक दो और चार क्योंकि इन तीनों से चार पुढ़ा पुढ़ा क्या हो जाएगा भाग चला क्या अब बात कर था एक Con кож 전에 5 तो यहा थकिक विधिनिक बात कि नो की 2012 चोगदर की तो यह भी क्या होते हैं उनके भी दो से अधे क्या आएंगे गुनन खंड आएंगे तो एक तो तरीका क्या हुआ भाजय संख्या को परिभाशित करने का कि जिनके दो से अधे क्या होते हैं गुननखंड होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं भाजे से क्या कहते हैं एक अन्य परिभास है क्या हो सकती है कि ऐसी संख्या है जो एक तथा स्वयम के अतरिक्ट अन्य संख्याओं से भी क्या होती है विभाजेत हो सकती हैं उन्हें हम भाजे संख्या क गया अब हम बढ़ते हैं अंक गनेत के अधारबुत बातों आपको अंक गनेत बैतरीके से समझ में ऑगगा ठीक है तो यहां पर कि Prop 23 पconomy में ऑध्य सिंख्या को और बाजस संख्या की गुनन फल के रूप में व्यक्त किया जा सकते है ठीक है सबसे पहले यहां पर क्या बोला है प्रते एक भाज्य संख्या को जैसे मैं एक्जामपल के तौर पर एक भाज्य संख्या छे ले लेता हूं ठीक है और यहां पर क्या वो लगए कि जो भाज्य संख्या को ठीक है जो भाज्य संख्या है उसको अभाज्य संख्य गुनन फल के रूप में हमने क्या कर दिया दो गुणा तील समझ महीं बात इसको ये लिख सकते हैं तीन गुणा दो समझ महीं जिसके यहान दो यह दोनों की dil रूप in क्या है अभाज्ज है जिनका गुन व मतलब ते हो करम के बिना क्रम के विना क्या है इनको जरूरी निए कि एक रह करम से रहा है हम इसکो उल्टा करके भी लिख सकते हैं तीन गुणा दो भी सकते हैं बाजे गुननखंडों के आने वाले क्रम के बीना क्या है अधवितिया यनि यंदिया यानि यह जो छे का हमने अभाज गुननखंड लिखा है यह क्या है बच्चो अधवितिया भी है योग का मतलब होता है इसका उपयोग कहा प्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक् क्या ग्याद करना है HCF तथा LCM ग्याद करना ठीक है हम आपकी पाठे पुस्तों का जो उधारन सठा है इसको करते हैं टाकि आपको बाते जो हैं बिल्कुल बैतरी इन तरीके से समझ में आ जाए ध्यान दो याँ पर क्या बोला है कि संख्याओं छे और 20 की संख्याओं छे और का अभाजय गुननखंड छे का अभाजय गुननखंड क्या हो जाएगा बच्चो छे का अभाजय गुननखंड जो है वो हो जाएगा 2 इंटो 3 ठीके ये क्या हो गया छे का भाजय गुननखंड उसी प्रकाशे 20 का उसी प्रकाशे 20 का अभाजय गुननखंड 20 का अवभजय गुननखंड क्या हो जाएगा बच्छो 20 का जो अवभजय गुननखंड होगा वो होगा 2 गुणा 2 गुणा कितना हो जाएगा बच्छो 5 हो जाएगा समझ मैं बात अब यहाँ पर तो है यह दो गुणा पाज मेंने कैसे लिखा आपने पिछली कक्षाओं में भी इस प्रकास निकाला है जैसे आप छे की बात करें तो आपको इस प्रकास छे क्या भाजे गुननखर्ण निकालने हैं पहले छोटी संक्या से भाग देना दो से भाग दें कितनी बार में प्रकास निकाला है तो इसी प्रकास हमने क्या किया कि रूप में और बीस को अभाजे गुननखर्ण के रूप में लिख दिया समझ माई बात तो सबसे पहला स्टेप हमें क्या करना है जब इस प्रकार के क्वेस्टिन पूछ जाएंगे तो हमें जो संख्या दी रहेगी उस के बाद जो है हमें क्या करना है अब हम यहाँ पर देखते हैं HCF ठीक है हमें क्या ग्याद करना है सबसे पहले HCF किसका ग्याद करना है छे तथा बीस का HCF ग्याद करना ठीक है अब दोनों में देखो बच्चो कॉमन क्या रहे है उबनिष्ट क्या रहे है यह दो आ रहे है ठीक है । कितनी अधिक्तम घात सब्सक्राइब ठीक है यहाँ जिसको हम केते हैं हाइस्ट कमोन सस्ट्र आपको ने करना है LCM क्या ग्याद करना है बच्चो LCM ग्याद करना है किसका 6 और 20 का LCM ग्याद करना है तो अब द्यान दो जितने भी अलग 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 के उनको लिख देना जैसे इसमें 2 आया है दोनों में 2 आया है और कितना है बोलो बच्चो 2 आया है और 3 आया है और 5 है ठीक है अब इनके अ lcm कितना है दो की अधिक्तम गे मत्याथ 네 कि और पांच के मतेum कोछ प्रेकर करें गाए तो इस प्रकार चैहिए अंक गनीद के हृत प्रमिय की शायता से क्या कर सकते हैं बच्चों हम दो संख्याओं के मद्या एच इसी प्रकार के सरल तथा असान प्रशन जो हैं आपकी एक्जाम में पूछे जाएंगे जैसे हमने उदहारन सेटे को किया है इसी प्रकार से कई अन्य उदहारन भी आपकी पाठे पुस्तक में है तो उनको प्रेक्टिस करना बिल्गुल बिना भुले प्रेक्टिस करने से आपका कॉंसर्ट्व्ट होगा जो की अरपर मैं पतातो आपको बैसा समझ में आई आ जाएगा और सब्सक्त्र प्लीलिंट में जाकर कर को देह सकते हमापर प्रस्नावली की सारी वीडियो जो आ इसको लाइक करना बिल्कुर ना भी ले अपने दोफ्तों के साथ साजा जरूर करें धन्यवाद